नमस्कार दोस्तों दोस्तों डीडीए यानी दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी के द्वारा शॉर्ट नोटिस जारी किया गया है, जिसमें वैकेंसी, फॉर्म फिल करने की डेट, फॉर्म क्लोजिंग करने की डेट और एग्जाम डेट के बारे में बताया गया है। ये एक शॉर्ट नोटिस जो है डीडीए के द्वारा जारी किया गया है। इसमें एलिजिबिलिटी, एग्जाम पैटर्न और एग्जाम फीस के बारे में नहीं बताया गया है। बाकी इसकी जो सारी डिटेल होगी ये आपकी डीडीए की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको जल्दी अवेलेबल मिल जाएगी। तो चलिए इस वीडियो में देख लेते हैं इसमें वैकेंसी कितनी आपकी अलॉट की गई है, कैटेगरी वाइज कितनी वैकेंसी जो है वो अलॉट की गई है हर एक कैटेगरी के लिए। जैसा यहाँ देख पा रहे हैं सबसे ऊपर लिखा हुआ है वेबसाइट लिंक ओपनिंग डेट जो रहेगा आपको ग्यारह छः दो हज़ार बाईस रहेगा और क्लोजिंग डेट जो रहेगा आपको वो दस सात दो हज़ार बाईस रहेगा। लगभग वन मंथ का टाइम रहेगा फॉर्म फिल करने का। इसके साथ साथ इसमें दिया गया है tentative schedule of online examination, यानी आपके एग्जाम का जो डेट रहेगा वो एक नौ दो हज़ार बाईस से लेकर तीस नौ दो हज़ार बाईस के बीच में आपका जो है एग्जाम आपको कंडक्ट कराया जाएगा। इसके साथ साथ हम देख लेते हैं पोस्ट कितनी पोस्ट में छः पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। छः पोस्ट के टोटल दो सौ उन्यासी पोस्ट आपकी जो है उसमें वैकेंसी जो है निकाली गई है। यहाँ देख पा रहे हैं पहले नंबर पे असिस्टेंट डायरेक्टर लैंडस्केप के लिए जो है लेवल दस लेवल टेन इसका पे मैट्रिक्स रहेगा। इसमें टोटल वैकेंसी जो रहेगी वो आपकी एक रहेगी, जो कि सिर्फ अनरिजर्व यानी सामान्य वर्ग के लिए आरक्षित की गई है। इसके साथ साथ दूसरे नंबर पर जूनियर इंजीनियर सिविल की जो है आपकी वैकेंसी इसमें निकाली गई है, जिसमें पे मैट्रिक्स आपका छः रहेगा और इसमें टोटल दो सौ बीस वैकेंसी अलॉट की गई है, जिसमें अनरिजर्व यानी सामान्य वर्ग के लिए बानवे वैकेंसी है, ई डब्ल्यू एस के लिए बाईस और एस सी के लिए यानी शेड्यूल कास्ट के लिए बत्तीस और शेड्यूल ट्राइब के लिए सोलह और ओ बी सी के लिए अंठावन वैकेंसी इसमें अलॉट की गई है। तीसरे नंबर पे है जूनियर इंजीनियर के लिए जो है वो जो पे लेवल मैट्रिक्स सिक्स रहेगा आपका। इसमें टोटल वैकेंसी आपकी थर्टी फाइव रहेंगी, जिसमें आपका सामान्य वर्ग के लिए सोलह रहेगा, ई डब्ल्यू एस के लिए तीन रहेगा, शेड्यूल कास्ट के लिए जो पाँच रहेगा, शेड्यूल ट्राइब के लिए दो रहेगा और ओ बी सी के लिए नौ रहेगा। इसी प्रकार प्रोग्रामर की है जो पे पे मैट्रिक्स लेवल आपका छः रहेगा इसमें, और इसमें टोटल दो वैकेंसी है जो कि सिर्फ ओ बी सी के लिए अलॉट की गई हैं। इसके साथ साथ आपका जूनियर ट्रांसलेटर की वैकेंसी है, official language pay matrix level six रहेगा। इसमें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी छः है आपकी। इसमें जो छः वैकेंसी में से दो आपकी जाएंगी सामान्य वर्ग के लिए, एक आपका ई डब्ल्यू एस रहेगा और एक शेड्यूल कास्ट रहेगा और दो आपकी वैकेंसी रहेंगी ओ बी सी के लिए। इसके साथ साथ जो आपका प्लानिंग असिस्टेंट का है, ये जो पे मैट्रिक्स लेवल सेवन रहेगा आपका, टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी इसमें पंद्रह है, इसमें से सात आपका सामान्य वर्ग के लिए है, पांच आपका ई डब्ल्यू एस के लिए रहेगा और तीन वैकेंसी जो है वो ओ बी सी के लिए अलॉट की गई है। इस प्रकार टोटल ओवरऑल दो सौ उन्यासी वैकेंसी जो है ये अलॉट की गई है। ये दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी की जल्द ही आपकी नोटिफिकेशन आपको जल्द मिल जाएगी। ऑफिशियल वेबसाइट आपकी इसकी है W W W dot D D A dot G O V dot in. इस पर आपको जो है आपकी इसकी ऑफिशियल वेबसाइट, आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाएगी। ये शॉर्ट नोटिस है, इसलिए इसमें आपकी एलिजिबिलिटी, एग्जाम पैटर्न इनके बारे में नहीं बताया गया है। इसमें लिखा हुआ है कि आपको जो बाकी जो डिटेल होगी आपको वो W W W dot D D A dot G O V dot in की ऑफिशियल वेबसाइट में मिल जाएगी। और इसका जो फॉर्म होगा आपका ग्यारह छः दो हज़ार बाईस आप इसे फिल कर पाएंगे। आपको इसके लिए डी डी ए की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है, जॉब सेक्शन में आपको डायरेक्ट रिक्रूटमेंट दो हज़ार बाईस का ऑप्शन मिल जाएगा, वहां से आप अपनी मतलब फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो इसके शॉर्ट शॉर्ट नोटिस दिए, आप इसके ऑफिशियल नोटिस का वेट करिए। अगर आप इसमें एलिजिबल रहेंगे तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।